नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज मैं आपको बताने वाला हूँ ठंड में खाए जाने वाली सब्जियों के बारे में, जिनको आप अगस्त के महीने में बीज से लगा सकते हो। तो मैं आपको 11 ऐसी सब्जियाँ दिखाने वाला हूँ जो कि मोस्ट कॉमन है और जिनको आप अपने घर में, गार्डन में और गमलों में बड़ी आसानी से लगा सकते हो। इस वीडियो को आप कंटिन्यूसली एंड तक देखिएगा ताकि आपको सारे 11 के 11 बीज के बारे में पता लग पाए। मैं आपको एक एक करके बीज दिखाऊंगा, तो चलिए बीज को देखते हैं। तो इस गमले में मैंने सारे बीज निकाल के रख लिए हैं। टॉप 11 मैंने आप लोगों के लिए चूज़ करे हैं। वैसे तो काफ़ी सारे बीज हम सर्दियों में ग्रो कर सकते हैं, काफ़ी सारी वैरायटीज़ होती हैं वेजिटेबल्स की, लेकिन जो आप आसानी से ग्रो कर सकते हो वो सीड मैंने आपके लिए निकाले हैं। इस वीडियो में हम केवल जानकारी लेंगे कौन-कौन से बीज अगस्त में लगाए जा सकते हैं और लगाने की पूरी प्रक्रिया मैं आपको एक और दूसरे वीडियो में बताऊंगा। तो जिन लोगों को ये देखना है कि कौन-कौन से बीज हम लगा सकते हैं वो इस वीडियो को एंड तक देखें। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कौन-कौन से बीज हैं। मेरे पीछे मैंने वो सारे बीज निकाल के रख लिए हैं एक गमले में। चलिए आपको दिखाता हूँ मैं। तो चलिए एक एक करके अब बीज को देखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये आता है रेडिश, जिसको कि हिंदी में बोलते हैं मूली। तो मूली भी दो तरीके की हो सकती है, एक सफ़ेद वाली मूली और एक लाल वाली मूली। तो दोनों ही मूली गमलों में बड़ी आसानी से ग्रो की जा सकती हैं। इनको आप अपने गार्डन में भी ग्रो कर सकते हो और खेत है अगर आपके पास बड़ा तो खेत में तो आप इनको ग्रो कर ही सकते हो। तो ये काफ़ी सारे कंपनी के सीड्स आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएंगे। आप एक एग्रीकल्चर शॉप पे, सभी शहरों में होती है एग्रीकल्चर और सीड शॉप, आप वहाँ से जाके इन सीड्स को परचेज़ कर सकते हो। सीड्स आप आजकल ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हो, तो मैं कुछ लिंक ऑनलाइन के भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जो लोग मार्केट से नहीं परचेज़ कर सकते वो ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। सेकंड सीड हम देखते हैं, वो है टोमेटो का। तो टोमेटो एक बहुत ही मोस्ट कॉमन प्लांट है जो सभी लोग अपने घर में लगाना चाहते हैं। और ये देखो, आप अब ये देख रहे होंगे कि येलो चीज़ क्या है, मैं इसको टमाटो क्यों बोल रहा हूँ। तो आपने चेरी टमाटो सुना होगा, लेकिन जनरली आपने आज तक लाल वाले चेरी टमाटो ही या तो खाए होंगे या फिर घर में लगाए होंगे। तो चेरी टमाटो येलो कलर के भी आते हैं, तो आप येलो कलर के टमाटोज़ भी ग्रो कर सकते हो। ये खाने में भी टेस्टी होते हैं और ये जब प्लांट के ऊपर लगेंगे तो ये लगे हुए भी काफ़ी ज़्यादा प्यारे लगेंगे और एक बिल्कुल ही अलग फल लगेगा, ये नींबू की तरह लगेंगे, लेकिन ये टमाटोज़ होते हैं और ये हाइब्रिड चेरी टमाटो हैं। अब थर्ड प्लांट जो हमारे पास है, सॉरी थर्ड सीड जो है, ये है रेड वाला टमाटो, यानी कि जो कॉमन टमाटो होता है ये वो है लाल वाला टमाटर। तो टमाटर में भी काफ़ी सारी वैरायटी आती हैं, काफ़ी सारी वैरायटी के टमाटर होते हैं। कोई लंबा होता है, कोई मोटा होता है, काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट यूजेस के लिए होते हैं। कुछ टमाटो सॉस के लिए यूज़ किए जाते हैं, कुछ टमाटो नॉर्मल हमारे घर के लिए ग्रो किए जाते हैं। तो आप कोई सा भी टमाटो अपने घर में ग्रो कर सकते हो। बस आप ये चीज़ ध्यान रखें कि जो आप सीड लें वो अच्छी क्वालिटी के हों और अच्छी कंपनी के हों। और जब भी आप कोई सीड लें तो अगर आपको एफ वन सीड मिल रहा है तो एफ, आप एफ वन हाइब्रिड सीड लेने की कोशिश करें, क्योंकि ये इन सीड्स की क्वालिटी अच्छी होती है।
और आप जब सीड लें तो उसके पीछे आप एक्सपायरी डेट भी चेक कर लें, क्योंकि अगर आप एक्सपायर सीड ग्रो करोगे तो हो सकता है सीड तो ग्रो हो जाए, लेकिन जो उसकी प्रोडक्शन आएगी, यानी कि जब उसके ऊपर टमाटर आएँगे तो वो इतने अच्छे तरीके से ग्रो नहीं होंगे। और ये बात सभी सीड के लिए लागू होती है, केवल टमाटर के लिए ही नहीं। आप जो भी सीड लें, चाहे वो किसी भी वेजिटेबल का हो या फिर किसी भी फ्लावर का हो, आप उसकी एक बार एक्सपायरी डेट ज़रूर चेक कर लें। अब हमारा फोर्थ सीड आता है, ये है रेडिश, यानी कि सॉरी रेडिश नहीं, ये है कैरेट, तो यानी कि गाजर। तो गाजर आप लोग अपने घर में ग्रो कर सकते हो। ये सबसे कॉमन वाली गाजर है, यानी कि लाल गाजर। आजकल गाजर में भी काफ़ी सारी वैरायटी मार्केट में अवेलेबल हो आने लगी हैं, जैसे कि पर्पल वाली गाजर भी मैंने उसके सीड्स भी देखे थे, तो वो भी आप अपने घर में ग्रो कर सकते हो। लेकिन ये तो सबसे ईजी होती है ग्रो करनी और ज़्यादातर लोग इसको ही खाने के लिए पसंद करते हैं, ज़्यादातर घरों में यही खाई जाती है, तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप ये वाली ग्रो करें। अब फिफ्थ प्लांट हमारा आता है, ये है कैबेज का सीड, यानी कि पत्ता गोभी का सीड। तो ये जो ईस्ट वेस्ट कंपनी है, ईस्ट वेस्ट सीड इंटरनेशनल, ये उसका सीड है। ये भी काफ़ी अच्छी कंपनी होती है, इसके भी सीड्स काफ़ी अच्छे होते हैं। जो फार्मर्स होते हैं बड़े-बड़े, वो इन्हीं कंपनी के सीड्स को ग्रो करते हैं, क्योंकि इनके सीड्स काफ़ी अच्छे होते हैं एज़ कंपेयर टू जो नॉर्मल लोकल सीड्स आते हैं। अब नेक्स्ट प्लांट हमारा ये आता है, ये है बीन्स, यानी कि फलियाँ। इसको हम अपनी लोकल लैंग्वेज में फलियाँ बोलते हैं। तो ये बीन्स आपने अक्सर ग्रीन वाली खाई होंगी, लेकिन मैं आपको येलो बीन्स दिखा रहा हूँ, क्योंकि मैं आपको कुछ ऐसी वेजिटेबल्स दिखाना चाहता हूँ जो आप लोगों को मार्केट में ना मिले और जो आप अपने घर में जब ग्रो करो तो आपको वो देखने में भी अच्छी लगे और आपके गार्डन में भी एक नई चीज़ ग्रो हो। तो इस बीन्स में आप अगर आपको येलो वाली नहीं खानी है या फिर येलो बीन्स नहीं पसंद है तो आप ग्रीन बीन्स भी ग्रो कर सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छी होती हैं। और अगर हम बात करें इन सीड्स के प्राइस के बारे में, तो इनके काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट प्राइसेस होते हैं, वो हम वीडियो के एंड में बात करेंगे। अगला सीड है ऑनियन। तो जो ऑनियन है, कुछ लोगों को ऑनियन अगर घर में ग्रो करना है तो वो ग्रो कर सकते हैं। तो अब ये जो मैं आपको नेक्स्ट सीड दिखा रहा हूँ, ये है कैप्सिकम का। ये भी कैप्सिकम की एक काफ़ी अच्छी हाइब्रिड वैरायटी है। इसका जो नेम है ये आप यहाँ पे देख सकते हो, ये लिखा हुआ है इसका नेम। इसके अलावा आप ग्रो कर सकते हो फूल गोभी। तो फूल गोभी ये वाइट वाली है जो कि मोस्ट कॉमन फूल गोभी है। इसमें भी काफ़ी सारे कलर्स आते हैं। फूल गोभी में भी आजकल आने लग गए हैं पर्पल फूल गोभी, येलो फूल गोभी। तो अगर आपको फूल गोभी खाना पसंद है, खाना तो वैसे सबको ही पसंद होता है, लेकिन अगर आपको अपने गार्डन में फूल गोभी लगी हुई अच्छी लगती है या फिर आपने आज तक ग्रो नहीं करी है, तो आप इसको भी सीड से अभी ग्रो कर सकते हो अगस्त के महीने में। अगस्त के महीने में सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि अगर आप और थोड़ा सा लेट कर दोगे सीड्स को ग्रो करने में तो फिर वो ग्रो तो हो जाएंगे सीड्स, लेकिन आपकी हार्वेस्टिंग लेट हो जाएगी। तो लेकिन अगस्त का जो महीना होता है वो सीड्स की जर्मिनेशन के लिए सबसे बेस्ट माना जाता है। अगला जो हमारा सीड है ये है बीट रूट का, यानी कि चुकंदर का सीड। तो जो चुकंदर होती है ये बहुत कम मार्केट में आजकल मिलती है हमारे यहाँ पे, तो हरिद्वार में तो ये बहुत कम मिलती है खाने के लिए। तो आप इसको भी बहुत ईजीली अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हो। और ये सभी सीड्स मैं आपको, जैसे कि मैंने पहले बताया कि अच्छी कंपनी की मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो इनके जो प्राइस हैं वो थोड़े से हाई हो सकते हैं। और अब लास्ट सीड हमारा बचा है, ये है स्पिनच यानी कि पालक। तो पालक भी सर्दियों में काफ़ी ज़्यादा खाया जाता है इंडिया में, तो आप इसको भी ग्रो कर सकते हो सीड से ही। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ इन सीड्स की प्राइस क्या होती है। तो सबसे पहले हम इसकी देख लेते हैं, जो शिमला मिर्च है, तो ये शिमला मिर्च का जो पैकेट है, इसकी जो प्राइस है, इसकी प्राइस यहाँ पे ये लिखी हुई है, ये है तेरह सौ साठ रुपये। तो गाइस अब आप सोचोगे कि हम इतने महंगे सीड क्यों लें, चलिए इसके बारे में भी अभी बात करेंगे। अभी पहले हम और सीड्स की प्राइस देखते हैं। ये है ऑनियन का सीड और इसकी प्राइस है डेढ़ सौ रुपये, क्योंकि थोड़ा छोटा पैकेट है। तो ऐसे ही इन सभी जो पैकेट है उनकी प्राइस अलग-अलग है। कॉलीफ्लावर की प्राइस देखते हैं, इसकी प्राइस है छः सौ रुपये। तो अब ऐसा क्यों है? तो दोस्तों ये इसलिए है क्योंकि किसी पैकेट के अंदर ज़्यादा सीड है, किसी के अंदर कम सीड है। तो ये जो पैकेट है ये अलग-अलग रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाए गए हैं। कुछ पैकेट बड़े फील्ड्स के लिए बनाए गए हैं जो कि फार्मर्स के लिए होते हैं, कुछ पैकेट छोटे गार्डन्स के लिए बनाए गए हैं और कुछ पैकेट होते हैं जो हमारे घर के लिए बनाए जाते हैं, क्योंकि हमें अपने घर में इतने ज़्यादा सीड्स तो चाहिए नहीं कि हम छः सौ रुपये के, हज़ार रुपये के सीड परचेज़ कर लें। उससे अच्छा तो हम मार्केट से ही सब्जी खरीद के ले आएँ। तो अब आपको करना क्या है, जब भी आप किसी सीड शॉप पे जाओ तो आपको सबसे छोटा पैकेट लेना है, सबसे अच्छी कंपनी का। अगर मैं आपको एग्जांपल बताऊं तो जैसे कि ये जेनेक्स्ट कंपनी है, तो हो सकता है इस कंपनी ने अपने जो बीट रूट है इसका ये तो बड़ा पैकेट हो गया, हो सकता है एक छोटा पैकेट भी निकाला हो, या फिर हो सकता है जो सकाटा कंपनी है ये तो इसका बड़ा पैकेट हो गया, इसका जो सबसे छोटा पैकेट है वो आपको लेना है। तो अगर आपको किसी कंपनी का छोटा पैकेट नहीं मिल पा रहा है, वो छः सौ सात सौ रुपये का है, तो आप दूसरी कंपनी में भी शिफ्ट कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है आपको किसी एक पर्टिकुलर कंपनी का ही सीड ग्रो करना है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि सीड्स एफ वन हाइब्रिड होना चाहिए, अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए और एक ट्रस्टेड ब्रांड का होना चाहिए। लोकल सीड आप ग्रो करोगे तो प्लांट ग्रो हो जाएगा, लेकिन आपको सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगी जो आपको मिलनी चाहिए। जो प्लांट्स हैं आपके वो ग्रो हो जाएंगे, लेकिन उसमें जो वेजिटेबल्स हैं वो ठीक तरीके की नहीं आएंगी। तो ये जो मैंने आपको सीड दिखाए, आप इन सीड्स को अपने घर में ग्रो कर सकते हो। लेकिन अगर आपके पास सीड ग्रो करने का टाइम नहीं है, या फिर आप बार-बार सीड ग्रो करते हो और आपके सीड ग्रो नहीं होते, तो आप इन सीड्स को, इन सीड्स के जो प्लांट्स हैं वो डायरेक्ट नर्सरी से भी परचेज़ कर सकते हो। अगस्त में भी सभी नर्सरी में जो अच्छी नर्सरी होती हैं, बड़ी नर्सरी होती हैं, वहाँ पर इनके सीड, इनके प्लांट्स आ जाते हैं। तो चलिए मैं आपको एक बार प्लांट्स भी दिखाता हूँ। तो ये देखिए, अगर आप लोगों को सीड परचेज़ नहीं करने हैं तो नर्सरी पे आपको इस तरीके के प्लांट्स डायरेक्ट मिल जाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से कोकोपीट में प्लांट्स ग्रो किए गए होते हैं। ये छोटे-छोटे से जो आपको नेट पॉट्स दिख रहे हैं ये प्लास्टिक के होते हैं और इसके अंदर कोकोपीट भर के सीड्स लगा दिए जाते हैं। तो आप डायरेक्ट इन प्लांट्स को भी परचेज़ कर सकते हो। ये पाँच से दस रुपये की रेंज में आते हैं और अगर आप अच्छी क्वालिटी के लोगे तो आपको पंद्रह बीस रुपये तक के भी कहीं कहीं पर मिल सकते हैं। तो ये है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अब आप लोग अगस्त में सीड्स लगाना स्टार्ट कर दोगे।
तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करे बिना मत जाइएगा, और चैनल को पहली बार देख रहे हो तो इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। अब बहुत जल्दी मिलूंगा एक और नई gardening वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye, नमस्कार। पेड़ पौधे लगाते रहिए और धरती को हरा भरा बनाए रखिए।